2024 के लोकसभा चुनाव में केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को सत्ता से उखाड़ फेंकने के लिए बना विपक्षी इंडिया गठबंधन अब मजबूत होता दिखाई दे रहा है और अब ऐसी खबर आ रही है कि आने वाले समय में इंडिया गठबंधन को और मजबूती मिल सकती है, जबकि BJP को लोकसभा चुनाव में बड़ा झटका लग सकता है। क्या है पूरी खबर, देखिए इस रिपोर्ट में।
लोकसभा चुनाव में अब ज्यादा समय नहीं बचा है। ऐसे में सभी पार्टियों ने अपना कमर कस लिया है। एक तरफ इंडिया गठबंधन ने केंद्र से मोदी सरकार को हटाने के लिए पूरा दम लगा दिया है, तो दूसरी तरफ BJP ने भी लोकसभा चुनाव में दमखम के साथ प्रचार प्रसार करने में लगी है। इस बीच BJP को पूरब से बड़ा झटका लगा है। दरअसल Odisha की सत्ताधारी पार्टी BJD ने BJP को गठबंधन के नाम पर रेड सिग्नल दिया है। आपको बता दें कि अगस्त में संसद में विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव पर BJD ने BJP का समर्थन किया था। उसके बाद ये अटकलें तेज हो गई थी कि दोनों दलों के बीच संभावित गठबंधन हो सकती है, लेकिन इन अटकलों पर अब विराम लग गया है और ये साफ हो गया है कि Odisha में BJP और BJD की गठबंधन नहीं होगी। वहीं इस बात के भी संकेत मिल रहे हैं कि लोकसभा चुनावों के बाद BJD इंडिया गठबंधन के साथ आ सकती है। दावा किया जा रहा है कि इंडिया और एनडीए की लड़ाई में BJD चुनावों के बाद अपनी भूमिका साफ करेगी। अगर एनडीए बहुमत से दूर रह जाता है, जिसकी संभावना सबसे ज्यादा दिखाई दे रही है, तो BJD इंडिया गठबंधन में शामिल होने का ही विकल्प चुनेगी, क्योंकि राज्य में उसका मुकाबला BJP के साथ है और Naveen Patnaik ने BJP के साथ जाने से इनकार कर दिया है। db live ki report.